गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? विश्वास है आप अच्छे से ही रह रहे होंगे और अपने दिए गए समय का प्रॉपर यूज कर रहे होंगे। तो आज हमारा थर्टीएथ मई को SESSION 29 के साथ प्रेजेंट हूं मैं आपके सामने और हम शुरू करते हैं अपना। सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं ये जो सामने मिलेगा वो सिनोनिम्स टेस्ट होंगे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं आपको बच्चों कि ये मैं इस तरीके से नहीं पढ़ाता हूं जिसे एनालाइज करना कहते हैं। बहुत सारे चैनल्स पे आप देखेंगे वो एनालाइज करते हैं, मैं एनालाइज नहीं करता हूं, मैं पूरा पढ़ाता हूं आपको, एक एक शब्द, एक एक लाइन, हर वो चीज़ जो मुझे लगता है जो लाइन के आप नहीं समझ पा रहे होंगे मैं उसे बार बार रिपीट करता हूं, सिर्फ इसलिए क्योंकि मेरा टारगेट केवल अपना समय व्यतीत करना नहीं, मेरा टारगेट है कि धीरे धीरे मैं आपको Comprehension के लेवल पे, Cloze-tests के लेवल पे, कॉमन एरर्स के लेवल पे, Word-power स्पेशली, इन सब चीज़ों में बेहतर बना दूं, न कि पर डे केवल मैं आपको समाचार बता दिया, आपको न्यूज़ बता दिया कि हाँ ऐसा ऐसा हुआ, सरसरी तौर पे बता दिया और मैं निकल लिया। ऐसा नहीं बच्चों, ये मेरा टारगेट क्या है, आपको बनाना, उन बच्चों के स्पेशली जो बच्चे मॉडरेट लेवल पे हैं उन बच्चों के समझाना कि अब आप पढ़ना सीखें, बिना पढ़े नहीं कुछ होगा, अच्छी Word-power बना लें, धीरे धीरे लाइनों को समझना सीखें, तब आप धीरे आगे जो EXAMS देंगे आप उनमें चीज़ों को आप मैनेज कर पाएंगे। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है ना, जो पैसेज दिए गए होते हैं, बड़ी बड़ी लाइंस दी गई होती हैं, उनको हम हिंदी में समझ नहीं पाते हैं, and unless and until we are able to understand the meanings of the sentences, जब तक हम उनके अर्थ को नहीं समझ पाएंगे, वी कैन डू नथिंग, हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं बच्चों। इसलिए हमेशा ध्यान रखिए, मेरा टारगेट आपको समझाना है, पढ़ाना है, न कि एनालाइज करना। इसलिए मैंने हेडिंग दिया EDITORIAL READING, यानी एनालिसिस के तौर पे मैं नहीं जाना चाहता, मैं पूरा पढ़ाना चाहता हूं, आपको बनाना चाहता हूं, हर एक लाइन आपको समझाना चाहता हूं। ठीक है, शुरुआत करते हैं अपनी हम कोट दैट मोटिवेट्स यू से। ये कोट आपसे कहता है कि education is the passport to the future. समझ, समझते होंगे बच्चों आप कि जो एजुकेशन है वो फ्यूचर के लिए एक प्रकार का पासपोर्ट है, यानी अगर आप फ्यूचर की तरफ बढ़ना चाहते हैं, अपने भविष्य की तरफ अच्छे से जाना चाहते हैं, तो आपको एजुकेशन रूपी पासपोर्ट लेकर के ही जाना होगा फार, क्योंकि टुमारो बिलोंग्स टू दोज, क्योंकि कल जो आने वाला कल है, टुमारो आने वाला जो कल है वो उन्हीं का है who prepare for it today, जिसकी तैयारी वो आज करते हैं। यानी जो लोग आज तैयारी कर रहे हैं निश्चित ही वो कल उनका रहेगा। मैं अपने बच्चों से कहता हूं कि हम जो नहीं कर पाए आप वो कर सकते हैं, यानी आज वो अपना बना लेंगे तो कल वो किसी और का भी बनाने के काबिल हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो आप भी अपना आज बना लें ताकि कल आप अपनों का बेहतर बना सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
जैसा कि रूटीन पे है सिनोनिम्स टेस्ट, ये देने का मकसद आप समझते होंगे ताकि आप जो वर्ड्स पढ़े कल उन वर्ड्स को देख लें, बल्कि सारा आप देखा करें बच्चों, होल एंड शोल देखा करें ताकि आपकी पूरी प्रिपरेशन हो। तो जल्दी से बता दें स्वार्म का सिनोनिम क्या हो जाएगा। स्वार्म देख लें जल्दी से, मिलते जुलते वर्ड्स मैंने दिए आपको, बाकी शब्द भी जरूर तैयार किया करें। स्वार्म एक झुंड, एक दल को कहते हैं, तो क्या हो जाएगा? एक आर्मी हो जाएगा, हो जाएगा। बैटर्ड का क्या अर्थ बताया गया था आपको याद है? बैटर्ड ADJECTIVE के रूप में बैटर्ड क्या हो जाएगा बच्चों? बैटर्ड तो होगा नहीं आपका, बैटर्ड क्या हो जाएगा? इंजर्ड, जो घायल हो, चोटिल हो, हर्ट हो, वुंडेड हो, वो बैटर्ड है। डिस्परेट, नॉट डेस्परेट, डिस्परेट का क्या अर्थ बताया गया था आपको याद है? डिस्परेट जो चीजें अलग-अलग कंपोनेंट्स से बनी हो, ठीक है, मीन्स जो असमान हो, अलग-अलग हो, तो डिस्परेट क्या हो जाएगा? डिसिमिलर, जो सिमिलर न हो वो डिस्परेट है आपका। स्पेलिंग तैयार कर लीजिएगा। बेन तो बिल्कुल पहले से भी आपको आ रहा होगा। बेन, बेन का क्या होता है? बेन मीन्स एक अभिशाप, एक शाप जो चीजों को नष्ट करे, कर्स। एंटिक्वेटेड मैंने कल बताया था आपको, दो एंटीक, एक एंटीक ये बताया था और एक एंटीक ये बताया था, ठीक है। ये एंटीक क्या है? अजीब, विचित्र, स्ट्रेंज के सेंस में, और ये एंटीक क्या है? पुराना। तो एंटिक्वेटेड ADJECTIVE के रूप में हो जाएगा पुराना, तो क्या हो जाएगा बच्चों इसका? ओल्ड फैशन्ड, जो चीज आउटडेटेड हो, ओल्ड फैशन्ड हो, आउटमोडेड हो, वो क्या है? एंटिक्वेटेड है। लर्क करना याद है आपको? लर्क मैंने नक्सलिस्ट का एग्जाम्पल दिया था कि वो जब एम्बुश करना चाहते हैं, मीन्स हमला करना चाहते हैं, तो लर्क करते हैं, मीन्स घात में बैठे होते हैं, छिप कर बैठे होते हैं। तो लर्क का क्या हो जाएगा? हाइड हो जाएगा। बर्जन इंपॉर्टेंट वर्ड है स्पेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको। तो बर्जन मीन्स क्या होता है? खिलना, प्रस्फुटित होना, ठीक है। कोई चीज धीरे-धीरे या तेजी से बढ़ रही है तो वो बर्जन कर रही है, मीन्स क्या हो रही है? वो फ्लरिश कर रही है, थ्राइव कर रही है वो। ब्लाइट्स क्या है? एक प्रकार का, याद है आपको, ब्लाइट्स तो बेन, कर्श के सेंस में वो चीजें जो कि इनके नुकसान पहुंचाती हो, विपत्तियाँ ले आती हो, वो ब्लाइट्स हैं। मीन्स क्या है वो? बेन है, एक अभिशाप है, नुकसान करने वाली चीजें हैं। मराज याद है आपको, मीन्स जो लूटपाट करना, प्लंडर करने के लिए इधर उधर क्या करना, घूमते रहना, रोम अबाउट करना, तो मराज का क्या हो जाएगा? डिस्पॉइल हो जाएगा, लूटपाट करना, छीन लेना।
अपसर्ज याद है, अप और सर्ज, अपसर्ज याद है। अपसर्ज इकट्ठा होकर एक तरह से हमले के लिए तैयार हो जाना, अपसर्ज करना। सर्ज मैंने कहा था, सर्ज मीन्स इकट्ठा करना, इकट्ठा होना होता है। तो क्या हो जाएगा अपसर्ज का राइज, एक कोई उभार किसी चीज का, कहते हैं ना किसी चीज का राइज करना। जब आप हमले के लिए उठते हैं तो आप अपसर्ज करते हैं। डिवास्टेट आपके लेवल पे नॉर्मल होना चाहिए बच्चों। Word-power इतनी अच्छी बना लें कि ऐसे वर्ड्स देखते ही आप बता सकें, और ऐसा दिन आएगा यदि आप रेगुलर पढ़ते रहें, देख लीजिएगा। डिवास्टेट नष्ट कर देना, एनिहिलेट कर देना किसी चीज को, डिस्ट्रॉय कर देना, डिस्ट्रक्ट कर देना, एलिमिनेट कर देना, ये क्या हो जाएगा, डिवास्टेट कर देना। मेट्रोलॉजी याद है, किस चीज का विज्ञान है ये? ये मौसम विज्ञान है, मेट्रोलॉजी। तो मौसम विज्ञान क्या हो जाएगा, साइंस डीलिंग विद वेदर हो जाएगा। जगह की वजह से मैंने विद नहीं लिखा, साइंस डीलिंग विद वेदर हो जाएगा। चलिए ये वोकैब है आपका, पहला वर्ड आप देख रहे होंगे एक VERB के रूप में है ब्रू। ये मैंने अपनी किताब में सुपर सिक्सटी Word-power में भी वर्ड दिया था। ब्रू क्या होता है? एक्चुअली जो शराब की भट्टी होती है ना, जहां शराब बनती है तो वहां पे शराब धीरे धीरे बनना प्रारंभ होती है, वहीं से वर्ड लिया गया ब्रू। ब्रू क्या होता है? कोई ऐसी प्रक्रिया, यानी कोई ऐसी चीज जो एक प्रोसेस में हो, प्रक्रिया में हो, बनना आरंभ हो रही हो, वो ब्रू कर रही है। यानी brew means to be in the process of, अर्थात बनना आरंभ होना, किसी चीज का धीरे धीरे आगे बढ़ना, ठीक है। अर्थात कोई चीज जो ब्रू कर रही है वो क्या हो रही है, बनना आरंभ हो रही है। VERB है आपका ये। आयरनी एक NOUN है। आयरनी अगर लिटरेचर आप थोड़ा बहुत पढ़े हो तो आयरनी एक व्यंग को, ताना जो होता है ना टांट के रूप में, वो आयरनी या एक वर्ड यहां जो नहीं दिया गया, अच्छा दिया गया बच्चों, ये है शटायर, यही मैं लिखने जा रहा था। सटायर भी क्या होता है, व्यंग ही होता है, बट आयरनी और सटायर में फर्क होता है। आयरनी क्या होता है, एक ऐसा व्यंग होता है जहां डायरेक्ट नहीं टॉन्ट किया जाता हो, और सटायर क्या होता है, डायरेक्ट टॉन्ट किया जाता है। तो आयरनी मीन्स कोई व्यंग, कोई ताना, लेकिन इस EDITORIAL के हिसाब से आयरनी या आयरनिकल का अर्थ होता है, शायद आप जानते हो, विडंबना। क्या होता है बच्चों? विडंबना मीन्स कोई ऐसी चीज हो जिसके बारे में सोचकर आश्चर्य होता हो, दिस इज आयरनी। मीन्स एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि यह एक सरकाज्म है, मीन्स एक व्यंग है, एक रिडिक्यूल है, मीन्स व्यंग है, एक माकरी है, मजाक उड़ाया जा रहा है, एक सटायर है, व्यंग है, विडंबना है ये।
नेक्स्ट वर्ड है टायरेड। NOUN के रूप में यह भी आपका है। टायरेड क्या होता है ना, बहुत लोगों की कुछ चीजें रेगुलर कहने की आदत हो जाती है, वो एक निंदा भाषण उनका शुरू हो जाता है, प्रलाप शुरू हो जाता है। ये जो प्रलाप या निंदा भाषण होता है यही टायरेड होता है। Means a long angry speech of criticism और एक्यूजेशन। जब आप किसी की आलोचना करने के लिए, उस पर आरोप लगाने के लिए लंबा चौड़ा भाषण देते हो तो हम उसे क्या कहेंगे? टायरेड कहेंगे। मीन्स क्या कहेंगे हम? निंदा भाषण कहेंगे। ये एक प्रकार का डायट्राइब है, मीन्स एक प्रकार का आक्षेप है, ये एक प्रकार का प्रोलेमिक है, मीन्स समस्यात्मक है, एक डिनंसिएशन है, मीन्स एक प्रकार की निंदा है, मीन्स एक प्रकार का एक्यूजेशन है, अर्थात एक आक्षेप है, एक प्रकार का क्रिटिसिज्म है, मीन्स एक क्या है, आलोचना है। अर्थात जब आप किसी की लंबी चौड़ी आलोचना करते हो, बार बार करते हो, प्रलाप करते हो, तो वह एक निंदा भाषण है, मीन्स क्या है, NOUN के रूप में एक टायरेड है वो। नेक्स्ट वर्ड है स्कॉर्न, आना चाहिए आपको। इससे एक और वर्ड बना है अगर आपको याद होगा, स्कॉर्नफुल। जो चीजें घृणित होती हैं, ऑब्नॉक्शस होती हैं, हेटफुल होती हैं, वो क्या होती हैं, स्कॉर्नफुल होती हैं। रिडिक्यूलस के सेंस में भी आप कह सकते हैं। तो जो स्कॉर्न यहां NOUN के रूप में दिया गया है, और यही स्कॉर्न ध्यान रखिएगा बच्चों VERB भी होता है। यहां NOUN के रूप में है घृणा या तिरस्कार, और अगर यही स्कॉर्न VERB के रूप में रहेगा तो किसी के प्रति घृणा प्रदर्शित करना या उसका तिरस्कार करना, मजाक उड़ाना, ये भी होता है। यानी ये एक ऐसी फीलिंग है या एक ऐसा एक्सप्रेशन है, या किसी के प्रति आप जब अवहेलना करते हैं, उसका अवमानना करते हैं, उसका तिरस्कार करते हैं, तो ये क्या कहलाता है, एक प्रकार का स्कॉर्न कहलाता है। मीन्स एक घृणा या तिरस्कार कहलाता है। ये कंटेम्प्ट है, अवमानना है, ये एक डेरिशन है, मीन्स मजाक उड़ा रहे हैं आप, ये एक डिस्टेन है, एक घृणा है, एक प्रकार की हेट्रेड है बच्चों, हेट्रेड है, घृणा है। ये भी अगर यूज करना चाहता हूं, ये एक प्रकार का लोथ है, घृणा है। और एक वर्ड अगर आपको याद हो, ये डिस्पाइज हो, ये सब घृणा के सेंस में यूज करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है इंसेंडियरी। इंसेंडियरी का शुद्ध अर्थ वो होता है एक ऐसी चीज, कोई ऐसी डिवाइस जिससे आग लग सकती हो, कोई ऐसी डिवाइस, कोई ऐसा मतलब यंत्र जिससे आग लग सकती हो, वो इंसेंडियरी होता है एक ADJECTIVE के रूप में। लेकिन इंसेंडियरी एक और चीज होती है। बहुत बार आप लोग कुछ लोगों का भाषण, स्पीच सुनते हैं, तो स्पीच सुनते समय आपको ऐसा लगता है वो आग लगा देंगे, बिल्कुल भड़का के रख देंगे वो। This is also incendiary. Incendiary means आग लगाने वाला, किसी को भड़काने वाला, यानी जो कंबस्टिबल है, यानी जिससे आग लग सकती हो, जो फ्लामेबल है जिससे आग लग सकती हो, जो इनफ्लामेबल है जिससे आग लग सकती हो। और अगर मैं इस भड़काने वाले के सेंस में लूं तो जो क्या है बच्चों, एक्साइटिंग है, जो उत्तेजित कर सकता हो, लोगों के बीच को भड़का सकता हो, वो इंसेंडरी होता है, ठीक है। स्क्रैप ऑफ, ये एक फ्रेजल VERB है आपकी, to remove something by scraping action. Scrape समझते हैं ना, किसी चीज को छील कर अलग कर देना। तो स्क्रैप ऑफ मीन्स क्या कर देना, टू रिमूव करना, आइसोलेट कर देना या डिसलॉस कर देना या एलिमिनेट कर देना, मीन्स क्या कर देना, हटा देना। तो स्क्रैप ऑफ, जब आप किसी चीज से, जैसे मान लीजिए कोई चीज आपने लिया, उस पर पेंट लगा है और आप उसको ब्लेड से क्या कर रहे हैं, अलग कर रहे हैं, उसको हटा रहे हैं छील छील के, तो आप कह रहे हैं स्क्रैप ऑफ कर रहे हैं, मीन्स उसे रिमूव कर रहे हैं। तो स्क्रैप ऑफ रिमूव कर देना, हटा देना। नेक्स्ट वर्ड है हेल। जैसे हम ऐसे बोलें hail our India, means Bharat माता की जय, हमारा देश, हमारे देश की जय हो, दिस इज. तो हेल क्या होता है, अभिवादन करना। किसी का जब आप बहुत अधिक गुणगान करते हैं तो आप क्या करते हैं, हेल करते हैं। VERB के रूप में यहां पर आपको दिया गया है किसी का अभिवादन करना, means call out to someone to attract attention, यानी जब आप किसी का अभिवादन करते हैं ऐसे तो आप क्या करते हैं, उसे हेल करते हैं। तो आप उसे ग्रीट कर रहे हैं, आप उसे सैल्यूट कर रहे हैं, आप उसे एड्रेस यानी संबोधित कर रहे हैं, आप उसे हेलो कर रहे हैं, मीन संबोधित कर रहे हैं। ये हेलो से बेहतर एच ई बना ले बच्चों, हेलो कर रहे हैं आप। नेक्स्ट वर्ड है प्रोडिजियस। एक वर्ड शायद आप जानते हो बच्चों, ये आप में से कुछ बच्चे जरूर जानते होंगे, प्रोडिजी। प्रोडिजी एक ऐसे बच्चे को कहते हैं जो एक गूगल बॉय की तरह हो, मींस क्या हो, बिल्कुल विलक्षण हो, दूसरों से बिल्कुल अलग हो, वो प्रोडिजी होता है। उसी प्रोडिजी में आई ओ यू एस जोड़ा गया, क्या बन गया आपका, ये ADJECTIVE बन गया, क्योंकि किसी भी शब्द में अगर आई ओ यू एस है तो वो ADJECTIVE होता है। तो प्रोडिजियस एक ADJECTIVE के सेंस में क्या हो गया, विलक्षण, यानी कोई ऐसा जो बिल्कुल अलग हो, ब्रिलियंट हो, वो प्रोडिजियस होता है। मीन्स क्या है वो, वंडरफुल है, अमेजिंग है, वो सरप्राइजिंग है, वो, वो आपका प्रोडिजियस है। अगर आप इसको थोड़ा सा एक अलग सेंस में, दूसरों से अलग सेंस में लेंगे तो इसका अर्थ ये भी हो जाएगा अनयूजुअल है, स्ट्रेंज है, इस सेंस में भी आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डेमोक्रेटाइजिंग। आप इतना तो समझते होंगे बच्चों डेमोक्रेटिक क्या होता है। डेमोक्रेटिक क्या होता है? जो लोकतांत्रिक हो। तो आप ध्यान से देखें डेमोक्रेटिक्स में I S I N G जोड़ करके इसे क्या बना दिया गया, वो बना दिया गया VERB बना दिया। कैसे बना दिया गया होगा? ऐसे, ये आपका हो गया एस ई, डेमोक्रेटाइज। जिस शब्द के अंत में I S E होता है, आई जेड ई होता है, तो मैंने बताया था वो VERB होता है आपका। तो डेमोक्रेटाइजिंग क्या हो जाएगा? VERB के रूप में I N G जोड़ करके इसे जीरंड या प्रेजेंट पार्टिसिपल बना दिया गया। मीन्स लोकतंत्रीकरण, अर्थात किसी चीज का लोकतांत्रिक प्रक्रिया के तहत ले आना, उसे डेमोक्रेटाइज करना होता है। मीन्स एक तरह से आप क्या कर रहे हैं, आप उसे बता रहे हैं कि किस तरीके से डेमोक्रेटिक सिस्टम के तहत रहा जाता है। तो जब वो डेमोक्रेटिक हो जा रहा है तो आपने उसे क्या कर दिया, डेमोक्रेटाइज कर दिया। नेक्स्ट वर्ड अभी आपने पढ़ा था एक तरह से इंसेंडियरी के सेंस में इन्फ्लामेटरी, ठीक है, ये भी वर्ड भी दिया गया था। इन्फ्लामेटरी भी वही होगा जो इंसेंडरी होगा, भड़काने वाला, और ये भी क्या होगा, ADJECTIVE हो जाएगा। तो जो प्रोवोकेटिव हो, प्रोवोकिंग हो, इंसाइटिंग हो, स्टीयरिंग हो, या अगर अभी आपने पढ़ा था इंसेंडियरी हो, वो क्या है, इन्फ्लामेटरी है, ठीक है। लॉडेटरी एक ADJECTIVE के रूप में है, लेकिन आप जाने ये वर्ड पहले लॉड, L A U D है। लॉड क्या होता है, किसी की प्रशंसा करना होता है। लॉड क्या है यहां पे, VERB. तो लॉड प्रशंसा करना, उसी से ADJECTIVE बनेगा लॉडेटरी, मीन्स ADJECTIVE बन गया, अर्थात प्रशंसात्मक। कोई ऐसा कार्य आपका जो लॉडेटरी है, मीन्स क्या है वो, उसकी प्रशंसा कर, की जानी चाहिए, वो कार्य प्रशंसात्मक है, अर्थात तो कार्य आपका कंप्लीमेंट्री है, प्रशंसा योग्य है, कॉन्ग्रेचुलेटरी है, प्रशंसा योग्य है, प्रेजिंग है, प्रशंसा योग्य है, एक्सटॉलिंग है, प्रशंसा योग्य है, या अगर वर्ड ये याद हो आपको प्रेजवर्दी, एक ही में P R A I S C, praiseworthy, praiseworthy क्या होता है, प्रशंसा योग्य, ठीक है। तो अगर कोई कार्य लॉडेटरी है, कोई एक्शन, तो क्या है, प्रशंसा योग्य है। नेक्स्ट वर्ड है रेन इन। आप बच्चों तीन रेन आप जानते होंगे, देखें सबसे पहले आप ये बचपन से जानते हैं, ये रेन, ये रेन आप जानते हैं, बारिश होना NOUN के रूप में भी होता है और VERB के रूप में भी होता है। एक रेन भी शायद आप जानते हो, reign R E I G N होता है। रेन मीन्स शासन करना होता है, क्या होता है, शासन करना होता है ना, रेन आपका शासन करना। और तीसरा भी रेन है बच्चों, R E I N. Reign noun के रूप में क्या होती है, एक लगाम। क्या होती है? लगाम। और VERB के रूप में क्या हो जाएगा? लगाम लगाना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लगाम लगाना, अर्थात किसी पर नियंत्रण करना। तो रेन इन, जब आप किसी को अपने अधीन कर रहे हो, नियंत्रित कर रहे हो, उसे रेगुलेट कर रहे हो, उस पर अपना लगाम लगा रहे हो, तो आप रेन इन कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है सावरेन। सावरेन क्या होता है? इस शब्द में संजोग से अभी देखिए पीछे मैंने बोला था ना, R E I G N, reign means ही शासन होता है। तो सावरेन कौन हो जाएगा? वो शासक। कौन सा शासक बच्चों? जिसके पास ये शक्ति हो, सुप्रीम पावर होती है, वो सावरेन होता है। ईश्वर, एक्चुअली हम इसे किस किसको कहते हैं? ईश्वर के लिए यूज करते हैं। बट एक ऐसा राजा जिसमें सर्वोच्च शक्ति व्याप्त होती है वो सावरेन होता है, क्योंकि उसमें ये शक्ति हो जाती है। और टी वाई जोड़ दें, सावरेंटी। सावरेंटी का जो शुद्ध अर्थ होता है बच्चों, आप जानते होंगे सावरेंटी मीन्स होती है संप्रभुता। क्या होती? संप्रभुता। आप अगर सोचे समझ, संप्रभुता यानी जो प्रभु के समान हो जाए, अर्थात उतनी शक्ति जिसके पास आ जाए उसके पास क्या आ जाएगी? सावरेंटी आ जाएगी। और जैसे उसके पास सावरेंटी आ जाएगी वह सावरेन हो जाएगा। मीन्स क्या हो जाएगा? वो शासक हो जाएगा, राजा हो जाएगा। तो सावरेन क्या हो जाएगा बच्चों? एक शासक, यानी जो आदमी एक रूलर हो, एक मोनार्क हो, वह एक सावरेन होता है। क्लास अपार्ट, ये एक फ्रेज था जो मैंने दिया आपको बताने के लिए। बहुत बार आपका बोलना, कोई स्टेटमेंट आपका क्लास अपार्ट होता है, कोई आपकी परफॉर्मेंस है वो क्लास अपार्ट होती है, यानी दूसरों से बिल्कुल अलग होती है, ऑर्डिनरी न होकर के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाती है, असाधारण हो जाती है, बहुत अच्छी हो जाती है। This is class apart. Class समझते हैं ना, कोई कला, और अपार्ट अलग, यानी जब आपके अंदर एक अलग की कला हो, दूसरों से आप अलग हो, तो यू आर क्लास अपार्ट या your statement is a class apart. तो क्लास अपार्ट में दूसरों से बिल्कुल अलग, यानी जब आप much better than others of a similar kind, यानी आप जैसे बहुत सारे लोग हों और आप उनसे बिल्कुल अलग हों, तो आप क्या हैं? क्लास अपार्ट हैं। फ्लैग का NOUN के रूप में अर्थ तो बच्चा बच्चा जानता है बच्चा कि ये क्या होता है, झंडा होता है ना, फ्लैग में झंडा NOUN के रूप में। लेकिन फ्लैग एक और होता है बच्चों। फ्लैग क्या होता है? किसी को चेतावनी देना, किसी को वार्न करना, या किसी को यह बताना कि देखो ये चीज इंपॉर्टेंट है या ये समस्या है, तो आप क्या करते हैं? फ्लैग करते हैं। यानी फ्लैग मींस किसी को बताना, किसी को चेतावनी देना कि ये चीज इंपॉर्टेंट है या तुम्हारे साथ ये समस्या है, ये फ्लैग करना होता है। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड है आउटरेज। आउटरेज, रेज मींस मैंने एक दिन बताया था आपको शायद, रेज मींस प्रचलन भी होता है और रेज मींस क्रोध भी होता है। सेम स्पेलिंग, जिन शब्दों की स्पेलिंग एक हो, उनका प्रोनाउंसिएशन एक हो, लेकिन उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं, वैसे शब्दों को बच्चों आप शायद जानते हो होमोफोन नहीं होमोनिम कहा जाता है। जिनकी स्पेलिंग और जिनका प्रोनाउंसिएशन एक होता है वो होमोफोन्स होते हैं, और ऐसे शब्द जिनका प्रोनाउंसिएशन तो एक हो, जिनका प्रोनाउंसिएशन तो एक हो लेकिन उनकी स्पेलिंग अलग-अलग हो, वो होमोफोन्स हो जाते हैं। जैसे आपने ये लिखा स्टील और स्टील, प्रोनाउंसिएशन एक इनका है लेकिन इनका क्या है, अर्थ अलग-अलग है, तो ऐसे शब्द होमोफोन्स हो जाएँगे। इनकी स्पेलिंग, सॉरी स्पेलिंग अलग-अलग इनकी है, ये होमोफोन्स हो जाएँगे। लेकिन अगर हम ये लिख दें स्टिल और स्टिल, इनकी दोनों की स्पेलिंग्स भी एक हैं और इनके अर्थ भी, सॉरी इनका प्रोनाउंसिएशन भी एक है, तो ऐसे शब्द होमोफोन नहीं, ऐसे शब्द क्या हो जाएँगे, होमोनिम हो जाएँगे। किस दिन समय रहेगा मैं आपको होमोग्राफ भी बता दूँगा, जो मेरी स्टूडेंट्स को जानते होंगे। चलिए, तो आउटरेज क्या है आपकी? नाराजगी, an extremely strong reaction of anger, shock और इंडिग्नेशन जो होता है वो आउटरेज है, मीन्स एक प्रकार की नाराजगी है। और ये आपका EDITORIAL है a brewing storm on Trump versus Twitter, यानी टी वर्सेस टी, यही ना, T versus T, Trump versus Twitter. ये वी एस बच्चों समझते हैं क्या होता है? ये होता है V E R S U S, versus means बनाम, के विरुद्ध, यानी ट्रंप बनाम ट्विटर। एक ब्रूविंग स्टॉर्म, यानी एक ऐसा स्टॉर्म, एक ऐसा तूफान, ब्रूविंग जो धीरे धीरे क्या हो रहा हो, आगे बढ़ रहा हो, धीरे धीरे वो प्रगति की तरफ बढ़ रहा हो, यानी एक ऐसी, एक ऐसा तूफान जो धीरे धीरे अपना आकार ले रहा हो, वो एक ब्रूविंग स्टॉर्म हो जाएगा। पहले वर्ड्स देख लेते हैं। Twitter did well to call out Trump, but fake news is an ecosystem by itself. पहले वर्ड्स देखें, यहां ट्विटर SUBJECT के रूप में है तो ट्विटर क्या हो जाएगा आपका, NOUN हो गया। डिड यहां हेल्पिंग VERB नहीं है, क्योंकि हेल्पिंग VERB होती तो इसके बाद एक्शन VERB होता, नहीं है ना। इसका मतलब है डिड यहां डू की सेकेंड फॉर्म मेन VERB के रूप में है। और जब एक्शन VERB के साथ वेल आता है बच्चों तो हमेशा ध्यान रखिएगा वो तब वेल जो होता है वो वेल क्या हो जाता है आपका, एडवर्ब हो जाता है, ठीक है। और जब किसी is M R was were के साथ वेल आता है तो वो वेल क्या हो जाता है, ADJECTIVE हो जाता है। जब कोई कहे ही एक्टेड वेल, तो वहाँ वेल एडवर्ब है क्योंकि एक्टेड एक्शन VERB के साथ है। इनको क्या है, ही इज वेल, तो यहाँ वेल ADJECTIVE होगा क्योंकि is am are was were के साथ है। तो यहाँ वेल क्या हो जाएगा आपका एडवर्ब। टू कॉल आउट, आप जानते हैं टू यहाँ इन्फिनेटिव है क्योंकि टू के साथ यहाँ VERB है कॉल, लेकिन कॉल केवल नहीं है, कॉल आउट है। कॉल आउट क्या है, फ्रेजल VERB है। क्या है एक फ्रेजल VERB? फ्रेजल VERB वो होती है जिसका एक VERB के रूप में अलग VERB हो, अलग अर्थ हो, लेकिन जब उसके साथ कोई एडवर्ब या प्रीपोजिशन जोड़ दिया जाए तो उसका अर्थ बदल जाता है। दिस इज फ्रेजल VERB, ठीक है। तो टू कॉल आउट क्या हो गया, फ्रेजल VERB. ट्रंप यहां पे आपका NOUN हो जाएगा। बट, बट यहां क्या है, क्लास को जोड़ रहा है, तो यह एक कंजंक्शन हो गया। फेक न्यूज, न्यूज आप जानते हैं बच्चों एक NOUN है, तो फेक क्या हो जाएगा, ADJECTIVE हो जाएगा। इज यहां मेन VERB है। एन इकोसिस्टम, इकोसिस्टम क्या है, NOUN है, तो एन क्या हो जाएगा आप जानते हैं, आर्टिकल या डिटर्मिनर हो जाएगा। बाय यहां क्या है, प्रीपोजिशन, और इटसेल्फ आप जानते हैं रिफ्लेक्सिव PRONOUN है आपका, ठीक है। और इसको समझते हैं। ट्विटर डिड वेल, यानी ट्विटर ने सही कार्य किया, सही कार्य किया to call out Trump. Call out means क्या होता है, किसी को क्रिटिसाइज करना, यानी पब्लिकली जब आप क्रिटिसाइज करते हैं तो आप कॉल आउट करते हैं, ठीक है। तो टू कॉल आउट ट्रंप, यानी ट्रंप की निंदा करके ट्विटर ने सही कार्य किया, बट लेकिन फेक न्यूज, समझते होंगे बच्चों, जो भ्रामक खबरें होती हैं, फेक न्यूज होता है, is an ecosystem by itself. वह बाय इटसेल्फ मतलब खुद ही, स्वयं ही, यानी जो फेक न्यूज है बाय इटसेल्फ वो खुद ही एक इकोसिस्टम बन चुका है, यानी एक पारिस्थितिकी तंत्र बन चुका है, यानी एक ऐसा सिस्टम बन चुका है जो परिस्थिति जन्य रूप से खुद हर जगह क्या है, उपस्थित है। यानी फेक न्यूज को एक तरह से टाला नहीं जा सकता, हटाया नहीं जा सकता है, क्योंकि यह खुद से ही एक इकोसिस्टम, एक अंग बन चुका है। आप कुछ भी खोलेंगे, कोई भी पोर्टल खोलेंगे, कोई भी सोशल मीडिया खोलेंगे, न्यूज चैनल खोलेंगे, हर जगह आपको फेक न्यूज की क्या मिलेगी, भरमार मिलेगी, ठीक है। ये टोन के रूप में अगर आप देखें बच्चों, अगर कोई पूछे इसका टोन क्या है, तो इसका टोन बच्चों ये है, रिडिक्यूलस टोन है। मीन्स क्या है, इसमें व्यंग किया जा रहा है, अगर हम कह सकते हैं तो टॉन्टिंग है। मीन्स क्या है, एक प्रकार का व्यंगात्मक शैली यहां यूज किया गया है, जिसे हम पर्स कहते हैं, ठीक है, टर्स कहते हैं, टी आर एस सी, यानी आपको व्यंगात्मक शैली के साथ बताया गया है।
ये आप समझ सकते हैं बच्चों, ये एक ऐसा विवाद हुआ है जो डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति और ट्विटर जो कि एक सोशल प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया का, उसके बीच हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप के कुछ एक स्टेटमेंट्स को ट्विटर ने क्या किया, सीधे कॉल आउट किया, मीन्स एक तरह से उनकी निंदा कर दे। जब उसने कॉल आउट किया तो इससे क्रोधित होकर के डोनाल्ड ट्रंप ने क्या किया, ये धमकी दे दे कि अमेरिका में सभी प्रकार के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को या तो रेगुलेट कर दिया जाएगा, यानी या तो उन्हें नियंत्रित कर दिया जाएगा या फिर उन्हें क्लोज डाउन कर दिया जाएगा, मीन्स सस्पेंड कर दिया किया जा सकता है उन्हें, यानी निलंबित किया जा सकता है कुछ समय के लिए, या close down means to bring to an end, अर्थात उन्हें खत्म कर दिया जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा। ये विवाद शुरू हुआ कई चीजों से। जब 2015 में पहली बार प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए नॉमिनी थे डोनाल्ड ट्रंप, तो उस समय भी कहा गया कि रूस की कुछ ताकतें थीं जो उन्हें हराना चाहते थे, ठीक है, उन्हें हराना चाहते थे। अभी फिर से जब नवंबर में वहां पे चुनाव होने वाले हैं तो फिर से डोनाल्ड ट्रंप का आरोप है कि ट्विटर जैसे कई सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जो उनके खिलाफ एक तरह से चुनाव में उनके खिलाफ कार्य कर रहे हैं, यानी कहीं न कहीं उन्हें चुनाव में हराने के लिए अपना रोल अदा कर रहे हैं। इसलिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डोनाल्ड ट्रंप का गुस्सा, जो एंगर है उनका, वो फूट पड़ा है। और वैसे भी आप जानते हैं ट्विटर पे उनके 80 मिलियन, 80.4 मिलियन फॉलोअर्स हैं। इसका मतलब करीब आठ साढ़े आठ करोड़ फॉलोअर्स हैं उस ट्विटर पर जिसके खिलाफ वो क्या निकाल रहे हैं, अपना क्रोध प्रदर्शित कर रहे हैं। ट्विटर भी जो है वो जवाबी कार्यवाही कर रहा है, यानी वो फैक्चुअली चेक करना चाह रहा है, यानी उनके जो स्टेटमेंट्स हैं वो उनको फैक्ट चेक में रख रहा है कि उन्होंने जो कहा है वो सही है या गलत है। इसी पर पूरा आपका EDITORIAL है, ठीक है। लेकिन आपको कुछ और चीज समझनी होंगी। एक्चुअली सोशल मीडिया जो है वो कई सारे मामलों में पॉजिटिव है, लेकिन कई सारे मामलों में इसके नेगेटिव रोल्स भी हैं। आप एक चीज समझते होंगे, शायद जानते हो आप कि जो फेसबुक है वो अपना डिजिटल करेंसी लेकर आ रहा है लिब्रा के नाम से, जो बहुत सारे नेशंस के लिए एक प्रकार की चिंता का विषय है। कई सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं ये जेनोसाइड्स में कहीं ना कहीं इंसाइट करते हैं, बढ़ावा देते हैं, लोगों को भड़काते हैं, एक तरह से कह सकते हैं। जो कैम्ब्रिज एनालिटिका का कंट्रोवर्सी था, केस था, उसमें गलत तरीके से प्रस्तुति के कारण फेसबुक को करीब कुछ बिलियंस, यानी करीब 6, 7 या 4 बिलियन डॉलर्स जो हैं फाइन के रूप में, जुर्माने के रूप में देना पड़ा। इसका मतलब कहीं ना कहीं उसने डेटा के साथ क्या किया था, खिलवाड़ किया था। तो ये चीजें बताती हैं कि कुछ न कुछ गड़बड़ है। ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं ये अपने आप को ग्लोबल कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्लोबल है, मींस सार्वभौमिक है, वैश्वीकरण हो चुका है इनका। और ये सोचते हैं कि सरकार की निगाहों से भी क्या रहें, दूर रहें, लेकिन ये संभव नहीं है बच्चों, ठीक है। ये इसी पर पूरा EDITORIAL पढ़ते हैं, ठीक है। देखें, करें as political ironies go, ironies विडंबनाएं, व्यंग, एज पॉलिटिकल आयरनीज गो यानी जैसे जैसे राजनीतिक विडंबनाएं चलती हैं, आगे बढ़ती हैं, वैसे वैसे US president Donald Trump's tirade, यहां देखिए यूएस पहले द नहीं लगा है, क्यों नहीं लगा है? क्योंकि यहां नॉमिनेशन हो गया उनका। तो जैसे जैसे राजनीतिक विडंबनाएं आगे बढ़ती हैं, US president Donald Trump's tirade, वैसे वैसे डोनाल्ड ट्रंप जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं, उनका जो टायरेड है, उनका जो निंदा भाषण है, उनका जो प्रलाप है अगेंस्ट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, किनके खिलाफ? सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ, इज अ क्लास अपार्ट, उनका वो टायरेड जो है इज अ क्लास अपार्ट, दूसरों से बिल्कुल क्या होता है, अलग होता है। यानी जैसे जैसे पॉलिटिकल आयरनीज आगे बढ़ती हैं, राजनीतिक विडंबनाएं आगे बढ़ती हैं, वैसे वैसे अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का जो निंदा भाषण होता है, टायरेड होता है, वो जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ निकालते हैं, वो टायरेड उनका, वो टायरेड के लिए इज है, देखिए यहां पे इज अ क्लास अपार्ट, वो दूसरों से बिल्कुल अलग होता है, डिफरेंट होता है। After Twitter flagged two of his post as factually inaccurate, after के बाद वाली क्लास बच्चों पास्ट परफेक्ट होनी चाहिए, बट फिर देखूंगा जब एक के तुरंत बाद दूसरी घटनाएं हो तो आप पास्ट इंडेफिनिट भी अमेरिकन इंग्लिश में यूज करते हैं। After Twitter flagged two of his post, two of his post यानी उनकी कई सारी जो पोस्ट होती हैं उनमें से दो पोस्ट को फ्लैग्ड, ट्विटर ने क्या किया, यानी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर ने फ्लैग किया, यानी उन्हें क्रिटिसाइज किया, उनकी आलोचना की, पब्लिकली क्रिटिसाइज किया एज फैक्चुअली इनएक्यूरेट, क्या कहते हुए कि आपके जो स्टेटमेंट्स हैं दोनों फैक्चुअली तथ्यात्मक रूप से इनएक्यूरेट हैं, अर्थात सही नहीं है, क्या है वो, गलत हैं। तो जैसे ट्विटर ने ऐसा कहा, फ्लैग किया मीन्स उन्हें बताया, उनकी आलोचना की, तो द प्रेसिडेंट थ्रेटेंड, याद हो गया थ्रेटेंड, धमकाना। तो प्रेसिडेंट ने क्या दिया, उनको धमकी दिया ट्विटर को टू स्ट्रांगली रेगुलेट, कि मैं तुम्हें क्या कर दूंगा, रेगुलेट कर दूंगा, मीन्स मजबूती से तुम्हें नियंत्रित कर दूंगा मैं, आर या अगर तुम नहीं माने तो क्लोज डाउन मतलब सस्पेंड कर दूंगा या बंद ही कर दूंगा ऑल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को। ऐसा उन्होंने कब कहा, जब ट्विटर ने कहा कि आपके दो जो स्टेटमेंट्स हैं, स्टेटमेंट्स में से आपके वो दो स्टेटमेंट्स कहीं ना कहीं फैक्चुअली इनएक्यूरेट हैं, तथ्य के आधार पे क्या पाए गए हैं, गलत पाए गए। जब आप किसी को गलत कहते हैं बच्चों ना, कोई भी अपनी निगाह में गलत नहीं होता है, क्योंकि इंसान जिस दिन ये समझ जाए वो गलत है, उस दिन वो इंसान बन जाए। अभी तो नहीं हो पाता है। देखें, लाइक, लाइक मीन्स यहां पे क्या, like most of his statements. Like यहां क्या है बच्चों, प्रीपोजिशन। लाइक जब प्रीपोजिशन होता है की तरह हो जाता है, और जब VERB होता है तो उसके मीनिंग पसंद करना होता है। Like most of his statements यानी अपने अधिकतर, यानी अपने स्टेटमेंट्स में से मोस्ट, यहां मोस्ट क्या है, PRONOUN. मोस्ट ऑफ अगर होता है तो मोस्ट क्या हो जाता है, pronoun. Like most of his statements यानी अपने अधिकतर स्टेटमेंट्स की तरह दिस वन टू, देखिए दिस वन के साथ टू है, जिसके बारे में भी वाला सेंस आए वहां पे टू का प्रयोग करें। तो अपने अन्य स्टेटमेंट्स की तरह ही दिस वन टू अपीयर्ड, यानी ये स्टेटमेंट भी अपीयर्ड, प्रकट हुआ, दिखाई दिया ऑन ट्विटर, उसी ट्विटर पर वेयर ही हैज 80.4 मिलियन फॉलोअर्स, जहां उनके करीब 8 करोड़ 40 लाख क्या है उनके फॉलोअर्स हैं, मीन्स उनके अनुयायी हैं, फॉलोअर्स हैं। जब उन्होंने कहा कि मैं सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को रेगुलेट करूंगा, स्ट्रांगली रेगुलेट करूंगा या उन्हें क्लोज डाउन कर दूंगा, तो ये उनका स्टेटमेंट भी कहां अपीयर हुआ, इसी ट्विटर पर अपीयर हुआ, जिस पर उनके 80.4 मिलियन क्या हैं, फॉलोअर्स हैं। व्हेन, देखिए बच्चों, बहुत बार ऐसा होता है ना जहां EDITORIAL पढ़ने का मजा ही अलग कुछ होता है। कब? जब उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा टफ होता है, तब जब आप उसे पढ़ते हैं और आप उसे समझ लेते हैं तो आप विश्वास करें आपको बहुत खुशी मिलती है बच्चों। ये चैलेंजिंग है। वो बच्चा जो इनसे घबरा जाए, अरे क्या पढ़ा रहे हैं, क्या नहीं समझ में आ रहा है, ये वो, वो बच्चा नहीं पढ़ सकता है। जो बच्चा एक बार, दो बार, चार बार, पांच बार पढ़ने की कुव्वत रखेगा कि मैं किसी भी तरह से इसे समझ के रहूंगा, वो बच्चा ये कर लेगा बच्चों। और जो बच्चा EDITORIAL में एक बार मन लगा लिया ना कि हमें समझ में आ रहा है, वो बच्चा बच्चों कभी भी इंग्लिश में असफल नहीं हो सकता है। विश्वास करें, कभी भी असफल नहीं होगा। लेकिन फिर मैं कहूंगा आपको समय देना होगा अच्छे से। मैं तो एक बार आपको यहां पढ़ाता हूं ना, लेकिन आपको अच्छे से इसे पढ़ना होगा, बार-बार पढ़ना होगा। देखें व्हेन, और ऐसे कहां कोई पढ़ाता है बच्चों, सोचें, वो एनालाइज करके पढ़ाते हैं। मैं एक एक शब्द, एक एक चीज पूरा स्टोरी की तरह आपको समझाता हूं, बताता हूं, वर्ड्स तैयार कराता हूं, सब कुछ जो मेरे से हो सकता है। अभी मैंने अपनी एक सीरीज भी आज से स्टार्ट की बच्चों, वो भी देखें आप, जो एक्स्ट्रा सेशन, यानी वो सेशन जो एक्स्ट्रा, इसमें जो चीजें टिपिकल होंगी वो सब मैं 20-25 मिनट के अपने वीडियो में डाल दूंगा ताकि आप उसे अलग से तैयार कर सकें। उसमें आज का सेशन मेरा जरूर देखिएगा जो मैंने आज डाला हुआ है, मीन्स कल आपको मिला होगा, जरूर उसे फॉलो करिएगा। व्हेन मिस्टर ट्रंप एंटर्ड, देख रहे होंगे एंटर्ड के बाद यहां इंटू का प्रयोग नहीं है क्योंकि ये रेस की बात कर रहे हैं। जब मिस्टर ट्रंप ने एंटर्ड द रेस, उस दौड़ में प्रवेश किया, कौन से दौड़ में? For the Republican presidential nomination in 2015। ये जो समय दिया गया होता है ना इन 2015, ये एडवर्बियल की तरह काम करते हैं। जब भी कोई शब्द या शब्दों का समूह, फ्रेज कब, क्यों, कैसे, कहां, कितना वगैरह का जवाब दे एक्शन VERB के साथ, तो तुरंत समझ जाएं वो क्या है, वहां पे एडवर्ब है। तो when Mister Trump entered the race for the Republican presidential nomination, यानी जब वो रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से राष्ट्रपति के लिए नॉमिनेशन की रेस में, यानी नामकरण की रेस में वो उस दौड़ में प्रवेश किए, उस दौड़ में शामिल हुए 2015 में, तो क्रिटिक्स स्कॉर्न्ड हिम, यानी आलोचकों ने स्कॉर्न्ड हिम, उनके प्रति क्या प्रदर्शित किया, घृणा प्रदर्शित की, अर्थात एक तरह से उनका तिरस्कार किया, उनका अनादर किया। किस रूप में? एज, किस रूप में? As a mere inconsequential Twitter handle. ये कहते हुए यह केवल इनकॉन्सिक्वेंशियल ट्विटर हैंडल है, यानी इनका जो ट्विटर हैंडल, हैंडल है वो इनकॉन्सिक्वेंशियल है, मींस क्या है, असंगत है, बेमेल है, महत्वहीन है। अगर महत्वहीन के सेंस में आप लें तो फिर अनइंपॉर्टेंट हो जाएगा, या अगर ये वर्ड याद हो आपको इनसिग्निफिकेंट, इनसिग्निफिकेंट हो जाएगा। अगर आप बेमेल या अतर्क संगत के रूप में लें तो क्या हो जाएगा, ये इनकॉन्ग्रुअस है, ये जी यू ओ यू एस है, इनकॉन्ग्रुअस हो जाएगा या इनकोहेरेंट हो जाएगा, यानी असंगत के रूप में। यानी उन्होंने, क्रिटिक्स ने उनका मजाक उड़ाया कि यह केवल एक इनकॉन्सिक्वेंशियल ट्विटर हैंडल है, यानी इनका जो ट्विटर हैंडल है वो महत्वहीन है। फॉर हिज एसर्बिक पोस्चरिंग, ऐसा उन क्रिटिक्स ने क्यों कहा? फॉर हिज एसर्बिक पोस्चरिंग, याद हो गया आपका एसर्बिक, सख्त, और पोस्चरिंग तेवर, यानी उनके सख्त तेवर की वजह से on the platform, Twitter platform पे, फिर से देखें, यानी ऑन द ट्विटर प्लेटफॉर्म, यानी ट्विटर प्लेटफॉर्म पर एसर्बिक पोस्चरिंग के लिए, यानी उनके उस सख्त तेवर के लिए, तीखे तेवर के लिए ये कहा गया, उनके क्रिटिक्स ने उनका अपमान किया, अनादर किया कि उनका जो ट्विटर हैंडल है वो इनकॉन्सिक्वेंशियल है, मीन्स इनसिग्निफिकेंट है, इनकॉन्ग्रुअस है, इनकोहेरेंट है, अनकनेक्टेड है, अर्थात एक तरह से बेकार है। कब? जब 2015 में उन्होंने रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से प्रेसिडेंशियल नॉमिनेशन की रेस में अपने आप को क्या किया, शामिल किया, उस रेस में मिस्टर ट्रंप शामिल हुए। बट लेकिन देखिए बढ़िया लाइन है बच्चों यहां, लेकिन आउटरेज इज रिचली रिवार्डिंग, लेकिन जो आउटरेज होता है, ये जो क्रोध प्रदर्शित करना होता है, नाराजगी प्रदर्शित करनी होती है, किसी के प्रति तिरस्कार प्रदर्शित करना होता है, इज रिचली रिवार्डिंग, रिचली बहुत ज्यादा, रिवार्डिंग पुरस्कार स्वरूप होता है। यानी अगर किसी का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे तिरस्कार किया जाता हो, क्रोध प्रदर्शित किया जाता हो, जूता चप्पल मारा जाता हो, तो सोशल मीडिया पर रिचली रिवार्डिंग होता है, बहुत अधिक पुरस्कार स्वरूप होता है ऑन डिजिटल प्लेटफॉर्म। कहां? डिजिटल प्लेटफॉर्म में, सोशल मीडिया पे। As he went on to prove, और इसी चीज को डोनाल्ड ट्रंप क्या करते रहे, वेंट ऑन, उन्होंने जारी रखा, टू प्रूव, सिद्ध करना। यानी वो सिद्ध करते रहे कि अगर डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जितना अधिक आप आउटरेज का सामना करते हैं, घृणा का सामना करते हैं, नाराजगी का सामना करते हैं, उतना ही वो रिचली रिवार्डिंग होता है, मीन्स उतना ही आपके फॉलोअर्स की संख्या क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। ट्विटर टू, देखिए मैंने कहा ना टू जब भी एक NOUN के बगल में हो तो भी वाला अर्थ आएगा। Twitter too was a beneficiary in the process. Beneficiary लाभदायक और प्रोसेस प्रक्रिया, यानी ट्विटर भी इस प्रक्रिया में क्या रहा, उनके लिए बेनिफिशियरी रहा, लाभदायक रहा। लोगों ने, क्रिटिक्स ने जितना उनका अपमान किया, जितना अनादर किया, उतने ही उनके फॉलोअर्स क्या होते गए, बढ़ते गए। अर्थात वही ट्विटर उनके लिए रिचली रिवार्डिंग हो गया, मीन्स बहुत अधिक पुरस्कार स्वरूप हो गया। ये लाइनें देखिएगा बच्चों, अच्छी होंगी अगर आप समझ जाएंगे तो। The crafty use of social media, crafty use चालाकी भरा उपयोग। जब आप क्राफ्टी यूज करते हैं तो आप क्लेवर यूज करते हैं, श्रूड यूज करते हैं। तो the crafty use of social media, यानी सोशल मीडिया का चालाकी से भरा हुआ, यानी एक तरह से कलात्मक तरीके से, बुद्धिमानी तरीके से अगर आप इसका उपयोग करते हैं सोशल मीडिया का, फॉर इंसेंडियरी पॉलिटिक्स, वो भी किसके लिए, इंसेंडियरी पॉलिटिक्स, यानी भड़काऊ राजनीति के लिए। यानी यदि भड़काऊ राजनीति के लिए जो सोशल मीडिया का क्राफ्टी यूज है, the world over scraped the shine of these decentralized and unregulated platforms that were initially hailed as prodigiously democratizing. बड़ी लाइन है, लेकिन देखें आप घबराएं कभी नहीं बच्चों, लाइनें नहीं समझ में आए ना, दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ें, कैसे नहीं आएगा। Where there is the will there is the way, जहां चाहे वहां राह है। देखें करें the crafty use of social media, यानी सोशल मीडिया का चालाकी से भरा उपयोग, फॉर इंसेंडरी पॉलिटिक्स, किसके लिए? भड़काऊ राजनीति के लिए। The world over scraped the shine of these decentralise, पहले द वर्ल्ड, उसके लिए संसार ने क्या किया, इस संसार ने क्या किया, ओवर स्क्रैप्ड द शाइन, उसने उस चमक को स्क्रैप्ड ऑफ क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। यानी एक तरह से सोशल मीडिया का एक जो चमक थी, यानी उसकी जो अच्छाई थी, उसे इस इंसेंडरी पॉलिटिक्स ने क्या कर दिया, स्क्रैप ऑफ, उसकी शाइन को रिमूव कर दिया। किस शाइन को? दीज डिसेंट्रलाइज्ड, वो शाइन जो उन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में डिसेंट्रलाइज्ड यानी वो किसी तरफ नहीं हुआ करते थे, एंड अनरेगुलेटेड प्लेटफॉर्म्स, और वो प्लेटफॉर्म जो किसी के द्वारा नियंत्रित नहीं होते थे, जिन पर कोई नियंत्रण नहीं था, दैट वर इनिशियली हेल्ड, ये वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स थे हैं इनिशियली हेल्ड, इनिशियली शुरुआती तौर पे जिनका स्वागत किया गया था, जिनकी प्रशंसा की गई थी, एज किस रूप में, प्रोडिजियसली डेमोक्रेटाइजिंग, ये वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जो विलक्षण रूप में क्या है, डेमोक्रेटाइजिंग है, यानी लोगों को लोकतांत्रिक बनाते हैं। वो सोशल मीडिया का क्राफ्टी यूज ने क्या कर दिया, स्क्रैप ऑफ द शाइन, उसकी जो चमक थी उसको स्क्रैप ऑफ कर दिया। क्या कर दिया? खत्म कर दिया। किसने खत्म कर दिया? जब लोगों ने अपनी इंसेंडरी पॉलिटिक्स के लिए इसका क्या शुरू कर दिया, क्राफ्टी यूज शुरू कर दिया। यानी पहले ऐसा नहीं होता, पहले सोशल मीडिया का सोशल मीडिया की तरह प्रयोग, प्रयोग किया, सोशल मीडिया का प्रयोग किया जाता था। नहीं, अभी लोग पॉलिटिकल यूज करते हैं, वो भी ऐसी पॉलिटिक्स नहीं बच्चों, ऐसी पॉलिटिक्स जो इंसेंडियरी होती है, भड़काऊ होती है। तो निश्चित ही वो सोशल मीडिया जो डिसेंट्रलाइज था, अर्थात एक तरह से कहीं किसी के द्वारा सेंट्रलाइज नहीं था, अर्थात कहीं एक तरफ नहीं चलता था, अनरेगुलेटेड प्लेटफॉर्म्स था, अर्थात कहीं न कहीं ऐसे प्लेटफॉर्म्स थे ये जो किसी के द्वारा नियंत्रित नहीं होते थे। और शुरू में इनका क्या किया गया था, बहुत स्वागत किया, इनकी प्रशंसा की गई थी कि ये लोगों को डेमोक्रेटाइज करते हैं, मीन्स उनको लोकतांत्रिक बनाते हैं। लेकिन ये चमक इसकी क्या हो गई, ओवर स्क्रैप्ड ऑफ, क्या कर दी गई, समाप्त कर दी गई। कंट्रोवर्सीज इरप्टेड, यानी शुरू में तो बहुत अच्छा था, लेकिन हुआ क्या, कंट्रोवर्सीज इरप्टेड। पढ़ने से बहुत फायदा होगा रेगुलर अगर आप पढ़ेंगे तो। कंट्रोवर्सीज इरप्टेड यानी विवाद शुरू हुए, विवाद उठे, In quick succession, quick succession लगातार, जल्दी जल्दी, नहीं जल्दी जल्दी क्या हुए, इन क्विक सक्सेशन बहुत जल्दी जल्दी कंट्रोवर्सीज इरप्टेड, बहुत सारे विवाद उत्पन्न हुए, इंक्लूडिंग देयर, देयर किसके लिए है, उन प्लेटफॉर्म्स के लिए है, including their role in genocides, किस चीज के सहित, जिनोसाइड्स में उनका रोल को लेकर के, एंड इलेक्शन रिगिंग, और इलेक्शन में हेरा फेरी को लेकर, रिगिंग मींस, रिगिंग मींस छल, धोखा, हेरा फेरी, यानी ट्रिक जिसको आप कहते हैं, यानी इलेक्शन में हेरा फेरी को लेकर के और उनके जेनोसाइड्स में रोल लेकर के, रोल को लेकर, जेनोसाइड मींस सामूहिक नरसंहार, यानी इलेक्शन में हेरा फेरी को लेकर के और जिनोसाइड्स को लेकर के उनका जो रोल था, इसके रोल को लेकर के लगातार बहुत जल्दी जल्दी कई सारी कंट्रोवर्सीज क्या हुए, इरप्ट कर गए, उठ गए। The misuse of social media, समझ रहे होंगे बच्चों, आसान है। The misuse of social media यानी सोशल मीडिया का दुरुपयोग, to spread falsehood, falsehood means झूठी खबरें, भ्रामक खबरें, यानी झूठी खबरें फैलाने के लिए, टू स्प्रेड इन्फिनिटिव है ना, नान हो जाएगा, झूठी खबरें फैलाने के लिए सोशल मीडिया का जो मिसयूज था वो falsehoods that often incite violence, वो भ्रामक खबरें जो इंसाइट वायलेंस क्या भड़काती हैं, हिंसा भड़काती हैं, यानी वो फाल्सहुड्स, वो झूठी खबरें that often incite false violence, जो हिंसा भड़काती हैं अक्सर, वो फाल्सहुड्स को फैलाने के लिए सोशल मीडिया का क्या किया गया, मिसयूज किया गया। और यह मिसयूज जो है has been a particularly tricky question, ये वास्तव में रहा है, क्या रहा है, विशेष रूप से ट्रिकी क्वेश्चन, एक पेचीदा प्रश्न रहा है, यानी एक पेचीदा प्रश्न रहा है विशेष रूप से क्या, कि आप झूठी खबरें फैला करके क्या करते हैं, वायलेंस भड़काते हैं, और इस तरीके सोशल मीडिया का आप क्या करते हैं, मिसयूज करते हैं। दीज प्लेटफॉर्म्स, ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं social media platforms, have often, often देखिए एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है तो हेल्पिंग VERB और मेन VERB के बीच में है आपका। दीज प्लेटफॉर्म्स, ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं, हैव ऑफन डिक्लेयर्ड, इन्होंने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है ना, तो या है वाला सेंस आएगा, इन्होंने अक्सर घोषित किया है Their commitment, their commitment अपना कमिटमेंट, कमिटमेंट प्रतिबद्ध, प्रतिबद्धता, when you are sure of something, यानी इन्होंने अपनी प्रतिबद्धता प्रदर्शित की है, घोषित की है अक्सर टू स्टॉप फेक न्यूज, कि क्या करेंगे ये, ये भ्रामक खबरों को रोकेंगे। यानी इन प्लेटफॉर्म्स ने अक्सर ये घोषित किया है कि ये प्रतिबद्ध हैं टू स्टॉप फेक न्यूज, क्या करने के लिए, गलत खबरें, भ्रामक खबरों को रोकने के लिए। बट लेकिन एनी अटेम्प्ट, कोई भी प्रयास टू इन्फोर्स कंटेंट रेगुलेशन, जिस प्रयास में ये इन्फोर्स करते हो, लागू करना चाहते हो कंटेंट रेगुलेशन, रेगुलेशन मींस नियंत्रण, कंटेंट वो सामग्री जो उस पर परोसी जाती सोशल मीडिया पर, यानी कोई भी ऐसा प्रयास जो टू इन्फोर्स कंटेंट रेगुलेशन, जब ये उस सामग्री पर नियंत्रण करने के लिए लागू करते हैं कोई ऐसा प्रयास, कम्स, तो वो ऐसा प्रयास comes with additional complications, additional और अधिक, अतिरिक्त, और कॉम्प्लिकेशंस जटिलताएँ, मुश्किलें, पेचीदगियाँ। यानी देखिए फिर से बच्चों यहां देख लें, आसान है। These platforms have often declared their commitment to stop fake news, यानी इन प्लेटफॉर्म्स ने अक्सर घोषित किया है कि ये प्रतिबद्ध हैं टू स्टॉप फेक न्यूज, अब गलत खबरों को रोकने के लिए। लेकिन एनी अटेम्प्ट, कोई भी इनका प्रयास टू इन्फोर्स कंटेंट रेगुलेशन, कौन सा प्रयास, जिसमें ये सामग्री पर, यानी सामग्री जो परोसी जाती है उसको नियंत्रित करने का इनका जो कोई प्रयास होता है, जब उसे वो लागू करने की कोशिश करते हैं, उसको नियंत्रित करने की कोशिश करते हैं, तो कम्स विद एडिशनल कॉम्प्लिकेशंस, तो और अधिक क्या आ जाती हैं, और जटिलताएँ आ जाती हैं। एज, जैसा कि ट्विटर्स अटेम्प्ट, जैसा कि ट्विटर का वो प्रयास, कौन सा प्रयास, to fact check the president shows, जैसा कि ट्विटर का वो प्रयास दिखाता है, क्या दिखाता है, फैक्ट चेक द प्रेसिडेंट, यानी जब प्रेसिडेंट के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट को वो फैक्ट चेक करते हैं, यानी उसको उसकी सच्चाई की परख करते हैं को सही या गलत, तो फिर और अधिक क्या उत्पन्न हो जाती हैं, कम्स विद एडिशनल कॉम्प्लिकेशन, और पेचीदगियाँ और जटिलताएँ उत्पन्न हो जाती हैं। द इंटेंशन, समझते होंगे NOUN के रूप में आपका है ये इरादा। The intention to ensure all political discussions are fact bound, यानी वो इरादा, कौन सा इरादा, टू इंश्योर सुनिश्चित करने, यानी सुनिश्चित करने का वो इरादा कि ऑल पॉलिटिकल डिस्कशंस, कि सभी जो राजनीतिक डिस्कशंस होते हैं, बहसें होती हैं, आर फैक्ट बाउंड, वो क्या होते हैं, तथ्यपरक होते हैं। एंड और शार्न ऑफ इंफ्लामेटरी रेटरिक, और किस चीज से दूर होते हैं, किस चीज से कतरे गए होते हैं, इंफ्लामेटरी रेटरिक, भड़काऊ भाषण से, भड़काऊ बातों से।
इज वो उनका जो इंटेंशन है इज लॉडेटरी, वो इंटेंशन उनका क्या है, प्रशंसाजनक है। मैं जानता हूं आप नहीं समझ पाए होंगे, देखें बच्चों, लेकिन निराश ना हो। देखें द इंटेंशन, वो इरादा, कौन सा इरादा, to ensure all political discussions are fact bound. ये इंश्योर करना यानी वो इरादा जिसमें वो ये सुनिश्चित कर सकें कि all political discussions are fact bound, कि सभी जो राजनीतिक बातें होती हैं, बहसें होती हैं, वो फैक्ट बाउंड हैं, तथ्यपरक हैं, यानी तथ्य पे आधारित हैं। और क्या, एंड और क्या चीज, और कौन सा इंटेंशन, और क्या चीज सुनिश्चित करना है उनको, एंड शार्न, शार्न क्या होता है बच्चों ये जान लें। शीयर, शीयर मीन्स क्या होता है, कतरना, काटना। शीयर की सेकंड और थर्ड फॉर्म जो होती है वो शीयर्ड और शीयर्ड होती है, लेकिन इसकी थर्ड फॉर्म शार्न भी होती है, ठीक है, ADJECTIVE के रूप में। तो उसी कतरने से संबंधित है। देखें तो वो इरादा to ensure all political discussions are fact bound, जिसमें यह सुनिश्चित किया जाए कि सभी राजनीतिक बहसें जो हैं वो फैक्ट बाउंड हैं, and shorn of inflammatory rhetoric, और जो इंफ्लामेटरी रेटरिक है यानी भड़काऊ जो बातें हैं, भड़काऊ भाषण है, उनसे बिल्कुल शार्न हैं, मुक्त हैं, उनसे काट दिए गए, अलग कर दिए गए हैं। वो इंटेंशन, ऐसा कोई इंटेंशन इज लॉडेटरी, क्या है, प्रशंसाजनक है, बट लेकिन नो वन बडी यानी nobody can be the enforcer in this, लेकिन कोई भी इनमें इन्फोर्सर नहीं हो सकता है, अर्थात इनको लागू करने वाला नहीं हो सकता है। यानी ये सुनिश्चित करना कि all political discussions are fact bound, यानी सभी राजनीतिक बातें बहसें जो होती हैं फैक्ट बाउंड हैं, और ये सुनिश्चित करना कि शार्न ऑफ इंफ्लामेटरी रेटरिक, कि जो इंफ्लामेटरी रेटरिक भड़काऊ बातें होती हैं उनसे ये दूर रहते हैं, उनको अलग कर देते हैं। ये इंटेंशन उनका जो है ट्विटर वगैरह का, ये लॉडेटरी है, प्रशंसाजनक है, बट लेकिन no one body can be the enforcer in this, लेकिन इसमें कोई भी क्या नहीं होता है, इन्फोर्सर नहीं हो सकता, उसे लागू करने वाला नहीं हो सकता है। द करंट कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट याद है ना, संघर्ष, झगड़ा। ये जो वर्तमान झगड़ा है, विद्यमान झगड़ा है between the president and the social media platform, देखिए दो लोग हैं ना, तो फिर ये बिटवीन लगाया गया, प्रेसिडेंट और सोशल मीडिया दो पक्ष हैं इसलिए बिटवीन है। कहीं ये जो वर्तमान संघर्ष है, झगड़ा है between the president and the and social media platform, इनके बीच में इज वो झगड़ा, वो कॉन्फ्लिक्ट is Only a component of the ongoing wider debate, यानी यह उस चलने वाली बड़ी बहस का एक कंपोनेंट है, एक हिस्सा है। यानी ये जो वर्तमान में झगड़ा चल रहा है राष्ट्रपति के बीच और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बीच में, ये केवल एक उस चलने वाली लंबी बहस का एक हिस्सा है इन द यूएस। जो बहस कहां चल रही है? यूएस में। और कौन सी बहस? On the nature of large tech companies, कि ये जो लार्ज बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी की कंपनीज हैं, कंपनियां हैं, इनका स्वरूप कैसा होना चाहिए, इस पर यूएस में जो लंबी चौड़ी लगातार बहस चल रही है उसी का एक हिस्सा है। क्या? ये जो करंट कॉन्फ्लिक्ट है, वर्तमान झगड़ा किनके बीच में? राष्ट्रपति के बीच और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बीच। बिग टेक कंपनीज, बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी की कंपनियां हैं, such as Google, Facebook, Amazon, Microsoft and Apple. यानी ये जो बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी की कंपनियां हैं, इन्होंने have given rise, give rise means होता है उठा देना, बढ़ा देना, have given rise to concerns, यानी इन्होंने चिंताओं को क्या कर दिया है, हैव गिवन राइज, बढ़ा दिया है। यानी इन कंपनियों ने, बड़ी बड़ी कंपनियों ने चिंताओं को बढ़ा दिया है। कौन सी कंसर्न्स को बढ़ा दिया है? आप प्राइवेसी, निजता की चिंताओं को, डेटा मिसयूज, डेटा के दुरुपयोग की चिंताओं को, पॉलिटिकल बायस, राजनीतिक पक्षपात को बढ़ा दिया है, मोनोपोली बिहेवियर, लोगों के अंदर मोनोपोली बिहेवियर यानी एक तरह से एक सत्तात्मक व्यवहार को बढ़ा दिया है, टैक्स अवॉइडेंस, टैक्स से बचने को बढ़ा दिया है, एंड नेशनल सिक्योरिटी, और राष्ट्र की जो सुरक्षा है उसकी चिंताओं को बढ़ा दिया। यानी कौन-कौन सी चिंताओं को बढ़ाया? प्राइवेसी की चिंताओं को बढ़ाया, डेटा मिसयूज की चिंताओं को बढ़ाया, पॉलिटिकल बायस यानी राजनीतिक पक्षपात की चिंताओं को बढ़ाया, मोनोपोली बिहेवियर, एक मोनोपोली समझते हैं ना, किसी चीज पर आपका पूरा जो अकेला आपका अधिकार होता है वो मोनोपोली, मोनो मीन्स ही एक होता है, अकेला। तो मोनोपोली बिहेवियर की चिंताओं को बढ़ाया है, टैक्स अवॉइडेंस एंड टैक्स चोरी वगैरह अवॉइड करने की चिंताओं को बढ़ाया है, एंड नेशनल सिक्योरिटी और राष्ट्र की जो सुरक्षा है उसकी चिंताओं को बढ़ाया। किन्होंने? इन गूगल ने, फेसबुक ने, अमेजान ने, माइक्रोसॉफ्ट ने और एप्पल जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियों ने। इन द यूएस, यूएस में, अमेरिका में, there is a common ground, याद कर ले बच्चों, कॉमन ग्राउंड मींस आम धारणा। क्या होती है? आम धारणा। यानी अमेरिका में एक आम धारणा, देखिए अ कॉमन ग्राउंड सिंगुलर है तो देयर के साथ इज लगा। करें अमेरिका में एक आम धारणा, और यहां देखिए यूएस के साथ कोई NOUN नहीं था अन्य, तो यूएस के पहले क्या लगा? द लगा।
यूएस में there is a common ground, common ground singular था इसलिए इसके पहले ए लगा। एक आम धारणा है एमंग द डेमोक्रेट्स, किनके बीच में? डेमोक्रेट्स के बीच में, डेमोक्रेटिक पार्टी के जो सदस्य हैं उनके बीच में, एंड द रिपब्लिकन्स, और जो रिपब्लिक पार्टी के नेता हैं उनके बीच। देखिए रिपब्लिकन्स अलग हैं, डेमोक्रेट्स अलग हैं, तो दोनों से पहले देखिए द लगा है ना, दोनों के पहले। यानी डेमोक्रेटिक पार्टी के जो सदस्य हैं, जो रिपब्लिकन पार्टी के सदस्य हैं, इन दोनों के बीच में एक आम धारणा है क्या? दैट की दीज टेक कंपनीज, ये जो टेक कंपनीज हैं, need to be reined in, passive voice है, need to be reined in, यानी इन पर रेंड इन क्या लगाई जानी चाहिए? लगाम लगाई जानी चाहिए, लगाई जानी चाहिए, लगाएँगे नहीं ये कंपनियाँ, इन पर लगाई जानी चाहिए पैसिव वॉइस। आप बच्चों मेरा वो जो कल मैंने डाला हुआ है अपना एक्स्ट्रा सेशन के नाम से, जरूर देखेगा, जो मॉडरेट बच्चे हों, ब्रिलियंट बच्चे हों, सब जरूर देखें बच्चों, आपके बहुत काम आएगा, विश्वास करें बहुत काम आएगा। ऐसा वीडियो जिसमें मैं कई चीजों को समझाने की कोशिश किया हूँ, ऐसी चीजों को जो यहाँ पे आप पढ़ते हैं। देखें तो जो रिपब्लिकन्स हैं, डेमोक्रेट्स हैं, इनमें एक आम धारणा है दैट की दीज टेक कंपनीज, ये जो टेक्नोलॉजी भरी कंपनियाँ हैं, need to be reined in, इनको किसमें लिया जाना चाहिए? इनको नियंत्रण में लिया जाना चाहिए, अर्थात इनको नियंत्रित किया जाना चाहिए। रिपब्लिकन्स से, यानी जो रिपब्लिक पार्टी के सदस्य हैं, वो कहते हैं कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं आर एंटी कंजर्वेटिव, ये गैर पारंपरिक है। यानी कंजर्वेटिव कौन होते हैं? जो पारंपरिक होते हैं, रूढ़िगत होते हैं, रूढ़िवादी होते हैं। यानी वो कहते हैं कि एंटी कंजर्वेटिव हैं। कौन? ये रिपब्लिकन्स कहते हैं। किनके लिए कहते हैं? इन बिग टेक कंपनी, कंपनी, कंपनीज के लिए कि एंटी कंजर्वेटिव हैं। तो डेमोक्रेट्स बिलीव, तो डेमोक्रेटिक पार्टी के सदस्य विश्वास करते हैं कि सम ऑफ दीज प्लेटफॉर्म, सारे नहीं लेकिन कुछ ऐसे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं आर इजीली मैनिपुलेटेड, जिन्हें तैयार किया जा सकता है, जिन्हें मनाया जा सकता है बाय एनिमीज, किसके द्वारा? शत्रुओं के द्वारा, ऑफ द नेशन, यानी अमेरिका के जो दुश्मन शत्रु हैं, राष्ट्र हैं, उनके द्वारा कहीं न कहीं इन कंपनियों को इजीली मैनिपुलेटेड, अपनी तरफ मिलाया जा सकता है। एंड अक्यूज देम ऑफ, देखिए अक्यूज के साथ ऑफ है ना, और ये जो रिपब्लिकन्स हैं, डेमोक्रेट्स हैं, ये इन पर आरोप लगाते हैं ऑफ अनफेयर ट्रेड, कि ये गलत तरीके का ट्रेड करते हैं, एंड लेबर प्रैक्टिसेस, और गलत तरीके का लेबर प्रैक्टिसेस यानी श्रम से संबंधित कानून वगैरह, प्रथाएँ वगैरह चलाते हैं, and call for breaking them up, और वो मांग करते हैं ब्रेकिंग देम अप। ब्रेकअप क्या होता है? To bring to an end, और मांग करते हैं कि इन कंपनियों को क्या कर दिया जाए या इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ब्रेकिंग देम अप, समाप्त कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए इनका बाजार। क्यों? क्योंकि ये क्या करते हैं इनके अनुसार कि ये इनके जो एनिमीज हैं इनके देश के, इनको मैनिपुलेट कर सकते हैं, अर्थात एक तरह से आसानी से उन्हें अपनी तरफ मिला सकते हैं, बहका सकते हैं। लास्ट पैसेज बच्चों, Facebook's attempt to launch a digital currency, यानी फेसबुक का वो प्रयास, कौन सा प्रयास? To launch a digital currency, यानी एक डिजिटल करेंसी स्टार्ट करने, लॉन्च करने का फेसबुक का जो प्रयास है, कौन सी करेंसी? लिब्रा। जैसे आपके यहाँ रुपया है, किसी का येन है, किसी का दिनार है, किसी का डॉलर है, किसी कुछ है, वैसे फेसबुक का ये प्रयास to launch a digital currency Libra, कि वो अपनी डिजिटल करेंसी लिब्रा को लॉन्च करे, उसका ये प्रयास जो फेसबुक का है, हैज ट्रिगर्ड सॉवरेंटी कंसर्न्स, इसने कहीं न कहीं शुरू कर दिया है, आरंभ कर दिया है सॉवरेंटी कंसर्न। कैसी चिंताओं को? संप्रभुता की चिंताओं को, यानी संप्रभुता से संबंधित चिंताओं को इसने शुरू कर दिया है। किसने? फेसबुक के उस प्रयास ने जिसमें वो लॉन्च करने जा रहा है अपनी डिजिटल करेंसी, किस नाम से? लिब्रा के नाम से। और ये चिंताएं किनके बीच में हैं? एमंग नेशंस, बहुत सारे राष्ट्र हैं, इसलिए देखिए एमंग आ गया, बिटवीन नहीं आया। यानी राष्ट्रों के बीच में अपनी संप्रभुता को लेकर के चिंताएं व्याप्त हो गई, शुरू हो गई हैं, जब फेसबुक ने प्रयास किया है to launch a digital currency Libra के नाम से। इट हैड, इट किसके लिए है? ये फेसबुक के लिए है। It had to pay 5 billion in fines. Had to यानी उसे ऐसा करना पड़ा, है ना। हैव टू का पास्ट हैड टू होता है। जैसे कोई कहे मुझे जाना पड़ता है तो आई हैव टू गो, मुझे जाना पड़ा आई हैड टू गो, मुझे जाना पड़ेगा I will have to go, ठीक है। करे आई अरे it had to pay 5 billion in fine, जुर्माने में इसे 5 बिलियन डॉलर चुकाना पड़ा। किस लिए? टू सेटल इन्वेस्टिगेशंस, उन जांचों को सेटल करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए, into its misuse of data, जिन जांचों में पाया गया था कि इसने डेटा का मिसयूज किया था in the Cambridge Analytica controversy. Cambridge Analytica का जो कंट्रोवर्सी विवाद हुआ था जिसमें आरोप था कि इसने डेटा का मिसयूज किया था, उस इन्वेस्टिगेशन को सेटल करने के लिए उसे फाइन के रूप में 5 बिलियन डॉलर क्या करना पड़ा था, फाइन के रूप में देना पड़ा था। दीज कंपनीज, ये जो देखिए दीज के बाद हमेशा प्लूरल लें, दिस के बाद हमेशा सिंगुलर लें।
These companies, ये जो कंपनियाँ हैं, बोस्ट ऑफ, बोस्ट ऑफ इन्हें घमंड रहता है, क्या? बीइंग ग्लोबल, यानी इन कंपनियों को यह घमंड रहता है बीइंग ग्लोबल के क्या है ये ग्लोबल है, सार्वभौमिक हैं, वैश्विक स्तर पर हैं। एंड और क्या घमंड रहता है? Able to fly above the eyes of government, कि ये गवर्नमेंट की आईज से भी फ्लाई एबव क्या है, ऊपर हैं, अर्थात उनसे भी ये बड़ी हैं। सम रीऑर्डरिंग, रीऑर्डरिंग क्या होता है? पुनर्व्यवस्था बच्चों, किसी चीज को फिर से क्रम में ले आना, व्यवस्थित करना। Some reordering of that arrangement, यानी इस प्रकार की व्यवस्था में, व्यवस्था की कुछ रीऑर्डरिंग, पुनर्व्यवस्था जो है अपीयर्स, प्रतीत होती है, to be on the horizon, कि वो कहीं न कहीं स्थिति पर प्रतीत हो रही, दिखाई दे रही है। लेकिन but it would be a pity, लेकिन ये दुख की बात होगी, यानी ये पिटी मींस दया या नहीं होगा बच्चों, it would be pity means ये दुख की बात होगी, इफ यदि द ट्रिगर, यदि ये शुरुआत for the overhaul, overhaul means पूरी तरह से मरम्मत करना, ठीक ठाक करना, नहीं लो-, लोग कहते हैं इस साइकिल के मैं ओवरहालिंग कराने जा रहा हूं, पूरी तरह से मरम्मत कराने जा रहा हूं, तो it would be a pity, ये दुख की बात होगी, इफ द ट्रिगर, यदि शुरुआत फॉर द ओवरहाल, यानी यदि इस मरम्मत करने की जो शुरुआत है इज, वो है क्या है, one social media platforms attempt, यानी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का एक प्रयास, कौन सा प्रयास, to call out the irresponsible statements of the world's most powerful leader. उल्टा पढ़े बच्चों, आसान हो जाएगा। विश्व के सबसे शक्तिशाली नेता के जो इरिस्पांसिबल स्टेटमेंट्स थे, गैर जिम्मेदाराना जो वक्तव्य थे, उसको कॉल आउट करना यानी उसकी निंदा करना एक सोशल मीडिया का जो ये प्रयास था, यानी एक सोशल मीडिया का ये प्रयास, कौन सा प्रयास, कि उसने विश्व के सबसे प्रभावशाली, सबसे शक्तिशाली नेता के गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट को कॉल आउट किया, उसकी निंदा की, और अब आप क्या करने जा रहे हैं, if the trigger for the overhaul, और आप चाह रहे हैं सारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का ओवरहाल कर दें, हम उनका क्या कर दें, मतलब मरम्मत कर दें, तो it would be a pity, ये किसकी बात होगी, दुख की बात होगी। ठीक है, ये वर्ड्स हैं बच्चों आपके, ये सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स में जरूर देखा करें, बाद में भी देखा करें, मेरे पढ़ाने के बाद भी देख लिया करें आप। अ, अगर आपको लगता है वीडियो में नहीं देख सकते हैं, pdf में देता हूं टेलीग्राम पे, वहां से आप पूरा देख लिया करें बच्चों। ठीक है, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को मेरा टेलीग्राम चैनल भी शामिल कराएँ, जहां पे अच्छे से सारे क्विज के रूप में सारे सिनोनिम्स, एंटोनिम्स और सारी चीजें दी जाती हैं, इडियम्स वगैरह दिए जा रहे हैं, सब कुछ दिया जा रहा है उस टेलीग्राम पे, आप उसे जरूर ज्वाइन कराएँ, आप भी अच्छे से सॉल्व किया करें क्वेश्चंस वगैरह को।
जिन बच्चों के वीडियोज वगैरह छूट जाते हैं तो बाद में लास्ट में देखेंगे वीडियोज मेरे आते हैं, वो वीडियोज वहां से भी पढ़ सकते हैं। ब्रूइंग, ब्रू से क्या हो जाएगा? आरंभ होना, किसी चीज का बनना आरंभ होना, किसी चीज की प्रक्रिया का आरंभ होना। वर्सेस मैंने दिया जानबूझकर, बनाम के विरुद्ध। कॉल आउट, पब्लिकली क्रिटिसाइज करना, निंदा करना। इकोसिस्टम, पारिस्थितिकी तंत्र, यानी एक ऐसा तंत्र जिसमें परिस्थिति जन्य चीजें खुद जुड़ती जाती हैं, शामिल हो जाती हैं। बाय इटसेल्फ, स्वयं ही, अकेले ही। जैसे he was sitting by himself, वो अकेले ही बैठा हुआ था। टायरेड, प्रलाप यानी निंदा भाषण। Class apart, one who is different from others, यानी जब आप दूसरों से अलग हैं तो you are a class apart. Flag यहां पे किस सेंस में था आपको याद है? फ्लैग मीन्स ये बताना या चेतावनी देना कि ये चीज गलत है या ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये फ्लैग करना होता है। फैक्चुअली यानी तथ्य, तथ्यात्मक तौर पे, तथ्य के तौर पर। थ्रेटन, धमकी देना, थ्रेट में ई एन जोड़ के VERB बना दिया गया। क्लोज डाउन, सस्पेंड करना या बंद कर देना, स्टॉप कर देना। स्कॉर्न NOUN के रूप में घृणा और VERB के रूप में घृणा प्रदर्शित करना। Inconsequential means incongruous, mean incoherent, means unconnected, means insignificant, means unimportant, means जिसका कोई महत्व न हो, बेमेल हो, अतार्किक हो। एसर्बिक क्या हो? जो तीखा हो, सख्त हो, अर्थात जो ये हो, याद है आपको, स्कैथिंग हो, याद है ना। पोस्चरिंग याद करें, तेवर यानी भाव दिखाना, तेवर दिखाना, रवैया प्रदर्शित करना। आउटरेज, एंगर, जब आप एंगर का रिएक्शन देते हैं तो वो आउटरेज होता है। बेनिफिशियरी, लाभदायक, मीन्स कहीं कहीं लाभ देने वाला। क्राफ्टी, चालाक, क्राफ्टी का समझते हैं बच्चों, ये आर्टफुल, चालाक, या ये वर्ड अगर आप जानते हो, मैं यहां लिख दे रहा हूं श्रूड, है ना। इंसेंडियरी, जो इंफ्लामेटरी हो, मीन्स भड़काने वाला हो, आग लगाने वाला हो, इंसाइटिंग कह सकते हैं। डिसेंट्रलाइज्ड, जिसको सेंट्रलाइज न किया गया हो, डिस अलग अलग हो, अर्थात केंद्रित न हो। हेल, VERB के रूप में स्वागत करना, प्रशंसा करना। प्रोडिजियसली, ये एडवर्ब के रूप में, प्रोडिजियसली यानी विलक्षण तरीके से। डेमोक्रेटाइजिंग अर्थात डेमोक्रेटिक बनाने का कार्य, लोकतंत्र, लोकतांत्रिक बनाने का कार्य। इरप्ट शुरू हो जाना। सक्सेशन एक के बाद दूसरा।
जिनोसाइड्स नरसंहार, सामूहिक नरसंहार। इलेक्शन रिगिंग यानी इलेक्शन में जो धोखा होता है, मीन्स जो हेरा फेरी होती है। इंसाइट किसी को गोड करना यानी किसी को इंसाइट करना, किसी को एक्साइट करना मीन्स उसे क्या करना, भड़काना, उसे फोमेंट करना। कमिटमेंट क्या होता है? आपने सलमान खान सुना ना, एक बार मैं जो कमिटमेंट कर देता हूं मैं खुद को भी नहीं वो करता। कमिटमेंट प्रतिबद्धता, जो आप कह दें अगर उसे पूरा करते हैं तो आप कमिटेड हैं आप। एनफोर्स लागू करना। कंटेंट संतुष्टि भी होती NOUN के रूप में और सामग्री भी होती है। रेगुलेशन मीन्स व्हाट, नियंत्रण करने का कार्य, नियंत्रित करने का कार्य, कानून भी कह सकते हैं आप। कॉम्प्लिकेशंस जटिलताएं, डिफिकल्टीज, प्रॉब्लम्स। फैक्ट चेक यानी फैक्ट को चेक करने का कार्य। शार्न क्या हो जाएगा ये याद है, शीयर की थर्ड फॉर्म है बच्चों ये। शीयर मींस कतरना, काटना, उसका थर्ड फॉर्म शार्न होता है ADJECTIVE के रूप में। इंफ्लामेटरी रेट्रिक, ऐसा रिट्रिक, ऐसा भाषण जो भड़काने वाला हो, आग लगाने वाला हो। लॉडेटरी, लॉर्ड से बना है, प्रशंसात्मक, प्रशंसाजनक। बायस क्या होता है? पक्षपात। और बढ़िया वर्ड हो जाएगा बच्चों, इसी में आप बस ईडी जोड़ दें, बायस्ड, बायस्ड पक्षपाती। पक्षपाती को क्या कहते हैं बच्चों, याद है आपको? याद है? पार्शियल। इसी में I D, I T Y जोड़ देंगे, पार्शियलिटी, पक्षपात हो जाएगा। मोनोपोली एकाधिकार, एक व्यक्ति का पूरा अधिकार। रेन इन किसी चीज पर लगाम लगाना, नियंत्रण लगाना। मैनिपुलेट बहकाना, अपनी तरफ मिला लेना। इसका शुद्ध अर्थ होता है कि आप किसी को इस तरीके से एक्सप्लेन करते हो कि वो आपकी बात मान ले, जबकि वास्तव में आपका मकसद जायज ना हो, सही ना हो। कॉल फॉर आवश्यकता प्रकट करना, मांग करना। ब्रेक अप कई अर्थ होते हैं बच्चों। अगर कोई रिलेशन चल रहा है, उस रिलेशन का अंत हो जाता है तो भी वो ब्रेक अप होता है। कोई सामान है, गिरता है, टूट जाता है तो भी वो ब्रेकअप होता है। कहीं पर बहुत भीड़ है, पुलिस उन पर लाठी चार्ज करती है, वो तितर बितर हो जाती भीड़, तो भी वो ब्रेकअप होता है। कोई पार्टनरशिप है, उस पार्टनरशिप को तोड़ दिया जाता है तो भी ब्रेकअप होता है। और किसी चीज को पूरी तरह से समाप्त कर देना भी ब्रेकअप करना होता है। ट्रिगर शुरुआत करना। सावरेंटी सब प्रभु, संप्रभुता, प्रभु के समान जो है उसके पास सावरेंटी है। बोस्ट के साथ आफ लगता है बच्चों, ध्यान रखिएगा। डिंगे हाँकना, शेखी बघारना। ओवरहाल मरम्मत करने का कार्य। इरिस्पांसिबल गैर जिम्मेदाराना। और ऑनगोइंग जो चल रहा हो, ठीक है।
सारे वर्ड जरूर देखिएगा बच्चों, और ये चार पांच वर्ड्स मैं रोज आपको देता हूं इसमें, ताकि अगर ये वर्ड्स आप न बोल पाएं तो हिंदी में दे देता हूं, ताकि आप इन सारे वर्ड्सों को क्या कर लें, बोलना सीख लें। वैसे सारे वर्ड्स धीरे धीरे अपनी लाइफ में यूज करें, धीरे धीरे आपको सारे वर्ड्स क्या हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। और जिस दिन आपको रेगुलर EDITORIAL पढ़ने की आदत पड़ जाएगी ना, आप देखिएगा बच्चों, आप जरूर एक दिन कहेंगे कि हाँ Santosh Sir ने आपके लिए कुछ किया, जिसकी वजह से आपकी Word-power, आपका स्ट्रक्चर वगैरह क्या हो गया, प्रीपोजिशन वगैरह धीरे धीरे आपका अच्छा हो गया, आपको पढ़ना आ गया, समझना आ गया। ठीक है, अपने हर जो मेरे EDITORIAL सेशन होता है बच्चों, अपनी राय जरूर रखा करें, सर ये यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट रहा, सर ये यहाँ पॉजिटिव पॉइंट रहा, इससे मैं थोड़ा सा सोचता हूँ कि हाँ मैं और क्या बेहतर कर सकता हूँ बच्चों, क्या चीज़ मेरा पॉजिटिव है, क्या चीज़ नेगेटिव है। हर व्यक्ति चाहता है उसे, उसको उसकी कमियां पता चलें ताकि वो दूर करे उन्हें, और हर व्यक्ति चाहता है उसकी उसे अच्छाइयाँ बताई जाएं ताकि उसे भी लगे हाँ कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जहां वो बेहतर है। ठीक है, आप सपोर्ट करते रहें बच्चों, दूसरे बच्चों को हमेशा बताते रहें बच्चों, जोड़ते रहें। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे आप जोड़, जोड़ते जा रहे हैं, जोड़ते जा रहे हैं, बट अभी काफ़ी नहीं है, और जोड़े बच्चों, लग जाएं बिल्कुल। आप अपने सर को प्रसन्न करने के लिए नहीं, इसलिए ताकि उन बच्चों का भी फायदा हो और सर भी कहीं ना कहीं मोटिवेटेड हो, इंस्पायर्ड हो, इसलिए बच्चों। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, यानी नौ बजे मिलते हैं अगले दिन, या अगर मुझे लगेगा इस EDITORIAL में प्रीपोजिशंस या कुछ स्ट्रक्चर्स वगैरह ऐसे हैं जो अच्छे हैं, मैं आज ही इसे देने की आपको कोशिश करूंगा। ठीक है, तब तक के लिए फिर हम मिलते हैं आगे और देखते हैं और बेहतर क्या किया जा सकता है। Thank you for watching this video. हमेशा खुश रहें, हैव अ नाइस डे, और ईश्वर हमेशा आपका भला करे बच्चों। ओके।